सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज सदन के अंदर जातीय जनगणना के जब मुद्दे को उठाया, उसको लेकर सरकार को घेरने की कोशिश की, तो जो सत्ताधारी दल के सहयोगी दल के नेता हैं उनको भी नहीं छोड़ा। एक एक करके उनसे भी पूछा कि क्या वो इसके पक्ष में है या नहीं, और उन्हीं में से एक नाम है अपना दल के नेता और इस समय वर्तमान में कैबिनेट मंत्री आशीष पटेल जी का। आशीष जी, सवाल आपसे अखिलेश जी ने किया, क्या आप उनके साथ जातीय जनगणना के मुद्दे पर हैं या नहीं? आप चाहते जातीय जनगणना या नहीं?
देखिए, हमारी पार्टी और हमारी नेता ने जब 2012 में वो पहली बार विधायक चुन करके आई थी, तब से वो जाति जनगणना की मांग कर रही हैं और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और माननीय नेता प्रतिपक्ष श्री अखिलेश यादव जी उस समय मुख्यमंत्री थे, उनसे भी उन्होंने यही मांग की थी। मेरा तो सवाल दूसरा है। मेरा सवाल यह है कि हमारी नेता ने लगातार जिस विषय को विधायक बनने के बाद, फिर सांसद बनने के बाद और एनडीए के एक महत्वपूर्ण अंग रहते हुए भी जिस विषय को लगातार उठाया है, उसको आज सरकार में न रहने के बाद ही समाजवादी पार्टी को क्यों याद आ रही है? मेरा तो सवाल आदरणीय अखिलेश जी से एक चीज़ है कि अगर वास्तव में आपको जाति जनगणना की चिंता होती तो आप जब सत्ता में थे 2012 से लेकर के 2017 के बीच में, उस समय एक भी कार्रवाई आपने जाति जनगणना के पक्ष में की हो मुख्यमंत्री के तौर पे, वो आप जनता के सामने पेश कर दें, हम मान लेंगे कि आप जाति जनगणना को लेकर के वास्तव में सीरियस हैं।
अच्छा, एक चीज ये बताइए आशीष जी, आप सदन में तो जवाब देंगे उनका, लेकिन फिर एक सवाल आपसे और होगा कि अब तो आप भाजपा के साथ हैं, केंद्र में भी भाजपा, प्रदेश में भी भाजपा, तो आप पार्टी के साथ रह के, कैबिनेट मंत्री रह के आखिर जाति जनगणना क्यों नहीं करा पा रहा है? फिर आपसे ये भी सवाल आएगा,
मैं देखिए, हमारी नेता ने पिछड़ों से संबंधित जो भी विषय उचित फोरम पर उठाया है माननीय प्रधानमंत्री जी के सामने, माननीय गृह मंत्री जी के सामने, मैं हर्ष के साथ आपको बताना चाहता हूं कि हमारे आदरणीय नेताजी रक्षा मंत्री रहते हुए जिस सैनिक स्कूल में पिछड़े वर्ग के छात्रों को आरक्षण नहीं दिला पाए, उसी विषय को जब हमारी नेता ने माननीय गृह मंत्री जी के समक्ष और माननीय प्रधानमंत्री जी के समक्ष एनडीए के सहयोगी के रूप में उठाया, तो उस पर त्वरित कार्रवाई करते हुए पिछड़े वर्ग के छात्रों को सैनिक स्कूल में आरक्षण देने का काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की एनडीए की सरकार ने किया। मैं ये भी आपको बताना चाहता हूं, हमारी नेता ने केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय और नीट में आरक्षण का विषय भी जब प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में लाया, उसके बाद त्वरित कार्रवाई हुई और पिछड़े वर्ग के छात्रों को इन महत्वपूर्ण जगहों पर रिजर्वेशन मिला, आरक्षण मिला।
जातीय जनगणना कब?
मैं बता रहा हूं, जाति जनगणना भी एक ऐसा विषय है, हमारी नेता निश्चित तौर पे लगातार उठाती रहती हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि जैसे ही उचित समय आएगा ये काम भी नरेंद्र मोदी जी की एनडीए की सरकार ही करेगी, जिसकी कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं है। मैं तो सिर्फ इतना विषय जरूर रखूंगा कि हमारी पार्टी की प्रारंभ से मांग है और आज भी हम उसी मांग पर वो हैं। हम निश्चित तौर पे सरकार के अंग हैं, लेकिन मुद्दों पे जो विषय हैं उन पे हमारा ओपिनियन बिल्कुल स्पष्ट है कि जाति जनगणना होनी चाहिए और ये स्पष्टता 2012 से है, ना कि विपक्ष में रहते हुए अब याद आई है। मैं बस इतना ही कह सकता हूं इस पर।
एक आखिरी सवाल, आज के अखिलेश यादव के इस पूरे भाषण को जो उन्होंने संबोधन दिया, किस तरह आप देखते हैं?
देखिए, नेता प्रतिपक्ष का काम है अपने विषय रखना और सत्ता पक्ष के हम जो सहयोगी दल भी हैं और वो हैं उनका जवाब देंगे। कल मैं भी सदन में जो हमारे नेता प्रतिपक्ष ने आज कुछ विषय उठाए हैं, कल मैं भी उसका जवाब दूंगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ में कैबिनेट मंत्री आशीष पटेल जी, जिन्होंने कहा कि भले ही वो सरकार के साथ हैं, सहयोगी दल हैं, लेकिन उनके अपने जो मुद्दे हैं, चाहे वो जातीय जनगणना का मुद्दा हो जिसे 2012 से पार्टी यानी अपना दल एस उठा रहा है, उसको आगे भी उठाते रहेंगे। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।